Hello everyone, welcome to Study Wins. आज के इस वीडियो में हम class tenth exercise 11.1 question number seventh और एट्थ सॉल्व करेंगे Area Related To Circles का। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में देखते हैं क्या दिया हुआ है। A chord of a circle of radius 12 centimetre subtends an angle of 120 degree at the centre, find the area of corresponding segment of the circle. इसमें पाई का आपको 3.14 यूज करना है और रूट थ्री का वैल्यू 1.73 यूज़ करना है। तो देखिए क्वेश्चन में कुछ इस तरह से दिया हुआ है, एक सर्कल है और इसका एक हम कॉर्ड ड्रॉ कर ले रहे हैं। इस कॉर्ड का नेम दे देते हैं ए सी, और यहाँ पे ये कॉर्ड के द्वारा सेंटर पे ये सेंटर ओ दे देते हैं और यहाँ पे जो एंगल बन रहा है वो 120 डिग्री का बन रहा है। तो आपसे ये वाला जो सेगमेंट है, means area of minor segment find out करने के लिए पूछ रहा है। तो अभी तक आप क्वेश्चन देखे थे कि इसमें 60 डिग्री था, जो सेक्टर पे एंगल था 90 था, 30, इस तरह से क्वेश्चन थे, लेकिन ये वाला 120 डिग्री है। तो इसको भी इजी मेथड से हम कैसे निकालेंगे, सो चलिए देखते हैं। तो area of minor segment equal to होता है एरिया ऑफ सेक्टर, और यहाँ पे जो सेक्टर कौन सा बन रहा है ओ ए, और यहाँ पे दे देते हैं B, O A B C minus क्या करना पड़ेगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल। ट्रायंगल कौन सा, ओ ए सी। और आप जानते हैं कि एरिया ऑफ सेक्टर क्या होता है, theta by 360 degree into pi r square minus. तो आपको पहले के भी वीडियो में बताया था कि किसी भी ट्रायंगल का आप अगर एरिया निकालना चाहते हैं तो इस फॉर्मूला का यूज़ करके निकाल सकते हैं, अगर सेक्टर एंगल आपको पता हो, half r square sine theta. बाकी इक्विलेटरल ट्रायंगल का बता ही दिया था root three by four square, और आपका right angle triangle half base into height, उस तरह से आप निकाल भी सकते हैं। लेकिन यहाँ पे 120 डिग्री दिया हुआ है तो ये ना इक्विलेटरल ट्रायंगल है ना राइट एंगल ट्रायंगल है, तो इसका आप ये फॉर्मूला का यूज़ कीजिए, इजी वे में निकल जाएगा half r square sine theta. तो देखिए थीटा का वैल्यू यहाँ पे लिखेंगे 120 अपॉन 360, और क्वेश्चन में बोल रखा था कि पाई का वैल्यू आपको यूज़ करना है 3.14 मल्टीप्लाइड बाई आर स्क्वायर। तो रेडियस भी क्वेश्चन में बताया हुआ है, ये भी 12 है और ये भी 12 दे रखा है क्वेश्चन में, माइनस हाफ आर स्क्वायर। अब देखिए रेडियस 12 है, 12 का स्क्वायर क्या होता है 144, और इंटू यहाँ पे लिख देंगे sine theta sine 120 degree. अब इसको देखिए ये 120 है, तीन बार में कट जाएगा, जैसे 0 से 0 कटा और 12 थ्री जा, और इसको कट कर दीजिए तीन चौक बारह होता है, थ्री फोर जा ट्वेल्व, और इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बारह चौक अड़तालीस, यानी ट्वेल्व फोर जा forty eight, forty eight into three point one four. इसमें से आपको इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए दो से, दो से बारह तो बहत्तर, यानी सेवेंटी टू मल्टीप्लाइड बाई। अब आपको यहाँ पे तो थोड़ा सा ट्रिगोमेट्री का दिमाग लगाना पड़ेगा, जो आप पीछे पढ़ चुके होंगे ट्रिगोमेट्री, नहीं पढ़े होंगे तो फिर भी आपको पढ़ना है, टेंथ में ट्रिगोमेट्री से क्वेश्चन आता है। तो देखिए साइन वन ट्वेंटी का कैसे निकालेंगे, तो आप जानते हैं साइन नाइन्टी डी, ये फॉर्मूला नहीं जानते तो लिख लीजिए, साइन नाइन्टी प्लस थीटा बराबर होता है कॉस थीटा। तो sine ninety plus theta equal to cos theta. तो यहाँ पे साइन आप क्या कर सकते हैं, नाइन्टी डिग्री प्लस थर्टी लिख सकते हैं वन ट्वेंटी को। नाइन्टी प्लस थर्टी क्या होता है, वन ट्वेंटी, क्योंकि आपसे तो ये पूछा है ना साइन वन ट्वेंटी का वैल्यू, तो साइन वन ट्वेंटी की जगह पे आप वन ट्वेंटी की जगह को ब्रेक करके क्या लिख सकते हैं, नाइन्टी प्लस थर्टी। और साइन नाइन्टी प्लस थीटा अभी बताया क्या होता है, कॉस थीटा, इसका मतलब कॉस तीस के बराबर होगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, कॉस थर्टी डिग्री। और कॉस थर्टी डिग्री का वैल्यू होता है root three by two, cos sixty one by two, cos thirty root three by two. तो आपको यहाँ पे क्या करना है, रूट थ्री बाई टू, और इसको भी आपको निकाल के वहाँ पे बताना पड़ेगा, साइड में आप इसको निकाल के यहाँ पे दिखा दीजिएगा कि हमने कैसे यहाँ पे निकाला कि sine ninety plus theta equal to cos theta और कॉस थर्टी की value root three by two. बस यहीं तक आपको था मेन। बाकी एक दूसरा मेथड से भी इस क्वेश्चन को बनाया जा सकता है, लेकिन उससे थोड़ा आपको ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इसको आप कट कीजिए, दो से कीजिए कि छत्तीस, थर्टी सिक्स रूट थ्री, और अब हम क्या करते हैं, इसमें से पूरे में से ट्वेल्व कॉमन ले लेते हैं। तो ट्वेल्व कॉमन लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, फोर बचेगा, into three point one four minus यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री रूट थ्री बचेगा, क्योंकि बारह तिहाई छत्तीस होता है, थ्री रूट थ्री बच जाएगा। अब आप थोड़ा कॉमन लेने से थोड़ा आपका कैलकुलेशन ईजी रहेगा, बारह और इनको मल्टीप्लाई के लिए देखिए फोर थ्री जा क्या होता है ट्वेल्व, और फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स होगा। देखिए चार तिहाई बारह और चौदह चौका छप्पन, यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव सिक्स माइनस इसका देखिए three into one point seven three, यहीं पे लिख देते हैं इसका वैल्यू आपको, थ्री मल्टीप्लाइड बाई क्या होगा, ये ऊपर वाले स्टेप में लिख लेते हैं, वन पॉइंट सेवन थ्री लेना है, तो इसको जब मल्टीप्लाई किया कितना हो जाएगा, ये फाइव पॉइंट वन नाइन आएगा जब इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो। इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, बारह इंटू सेवन पॉइंट थ्री सेवन होगा सब्ट्रैक्ट करने पे, और ये हो जाएगा eighty eight point four four centimetre square. Question number eight में दिया हुआ है, a horse is tied to a peg at one corner of a square shaped grass field of side fifteen metre by means of a five metre long rope. तो आपसे ये पूछ रहा है कि the area of that part of the field in which the horse can graze and the increase in the graze area of the rope were ten metre long instead of five metre. तो देखिए क्वेश्चन कुछ इस तरह से है।
जैसे एक स्क्वायर शेप्ड कोई फील्ड दिया हुआ है और जानते हैं स्क्वायर का सब एंगल क्या होता है, 90 90, यहाँ भी 90, यहाँ भी 90। स्क्वायर हो या रेक्टेंगल हो, सब एंगल्स क्या होता है 90 डिग्री। तो यहाँ पे घोड़े को बांध दिया गया है इस कॉर्नर पे, और उस घोड़े का जो रस्सी है वो कितना है, 5 मीटर का है, तो ये भी 5 मीटर होगा। और घोड़ा जो ग्रेज करेगा मतलब चरेगा फील्ड को, तो वो 5 मीटर का ही रेंज को चरेगा। तो इस मीन्स आपको दो चीज़ें दे रखा है, एक थीटा का वैल्यू दिया हुआ है, थीटा 90 डिग्री, और दूसरा क्या दिया हुआ है, रेडियस दे रखा है 5 मीटर। तो सेक्टर एरिया ऑफ सेक्टर पूछ रहा है, एरिया ऑफ सेक्टर आप ये भी लिख सकते हैं कि area of that part of the field in which horse can graze. Same question में जो लिखा हुआ है फर्स्ट में, area of the field in which the horse can graze is equal to theta by 360 multiplied by pi r square कर दीजिएगा। ध्यान रहे आपको पाई का वैल्यू देखना है, क्वेश्चन में नीचे में यहाँ पे दे रखा है कि पाई का वैल्यू कितना यूज़ करना है, तो थोड़ा बहुत आंसर तो अप्रॉक्स में आ जाएगा अगर 22/7 लीजिएगा, लेकिन जब दे रखा है तो आपको वही लेना है 3.14। तो थीटा लीजिएगा 90 by 360 multiplied by 3.14 into r square. तो आर कितना है यहाँ पे, रेडियस 5 का स्क्वायर क्या हो जाएगा 25, और इसको 4 बार में कट कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पॉइंट को हटा दीजिए यहाँ से ऊपर से, तो नीचे 2 जीरो आ जाएगा, तो 314 बाई 400 इंटू पच्चीस कर देते हैं, ठीक है। आपको कैलकुलेशन थोड़ा सिंपल करना है। अब मान लीजिए कि इसको कट कर दीजिए, तो 5 से कट कर सकते हैं आप, 25 से भी कट कर सकते हैं, पाँच पच्चीस से तो पच्चीस पंद्रह पंद्रह पच्चीस छः डेढ़ सौ, हाँ तो 16 बार में चला जाएगा 25 से भी। आप चाहे तो इसको कट कर सकते हैं। देखिए ट्वेंटी फाइव वन या ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे कितना बच जाएगा, फिफ्टीन बचेगा, तो ये डेढ़ सौ हो जाएगा। डेढ़ सौ हो जाएगा तो पच्चीस छः बार में क्या हो जाएगा डेढ़ सौ। पाँच से भी काटिएगा तो 2 बार काटना पड़ेगा, 2 से कट कर दीजिए इसको, टू एट जा सिक्सटीन, और 2 से कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह बार में तीस हुआ, एक बच गया, तो one fifty seven upon eight हो गया, one fifty seven upon eight. अब इसको आप डिवाइड कर लीजिएगा, तो डिवाइड करने तो आता ही होगा कि तो ये आ जाएगा 19.625 मीटर स्क्वायर ऑफ सेक्टर। अब सेकंड क्वेश्चन में पूछ रहा है कि increase in the grazing area if the rope were 10 metre long instead of 5 metre. अब क्या रस्सी को थोड़ा सा आप 5 मीटर की जगह पे कितना ले लेना है, यहाँ पे 10 मीटर का रस्सी ले लेते हैं। तो ये तो पूरा फील्ड ऐसे 15 मीटर का है, लेकिन इस पर 10 मीटर का रस्सी लगा देंगे तो ये कुछ बड़ा एरिया मतलब कि चरेगा, ग्रेज करेगा। तो यहाँ से यहाँ तक अब 10 मीटर, तो आपसे पूछ रहा है पहले तो ये एरिया वो ग्रेज कर रहा था, अब आप यहाँ से इसको यहाँ तक बांध दिए तो इंक्रीज़ कितना का हो गया। तो ये नहीं पूछ रहा है कि आपके इंक्रीज पूछ रहा है, ये नहीं पूछ रहा है कि आप पूरा area निकालो इसका अगले सेक्टर का टेन लेके, इस वाले area से आपका पूछ रहा है आंसर। तो ये वाला area फाइंड आउट करने के लिए इन, तो ये वाला पूरे का area में से ये वाला area को माइनस करेंगे तो यही बीच का बचेगा। जैसे ये एक रोप है और ये मान लीजिए कि ये दस मीटर वाला रोप है और यहाँ से यहाँ तक कितना है, ये पाँच मीटर वाला है। तो शुरू में तो इतना ही area ग्रेज कर रहा था, अब उसका दस मीटर का रस्सी हो गया तो ये पूरा area ग्रेज करेगा। तो इंक्रीज कितने का हुआ, यही वाला area ने इंक्रीज किया बट पाँच, अगला पाँच का। तो उसको निकालने के लिए क्या कीजिए, पूरे में का area निकाल लीजिए एक बार दस में से और ये वाला छोटे वाला area, तो ये बीच का area बच जाएगा। तो इसमें आपको लिखना पड़ेगा increase in grazing area is equal to, तो area ऑफ सेक्टर जो with radius ten minus area of sector with radius five. तो हम इसको लिख देते हैं थीटा बाई थ्री सिक्सटी और कुछ इस तरह से दे देते हैं कि कन्फ्यूजन नहीं हो, पाई आर स्क्वायर और थीटा तो सेम रहेगा दोनों केसेस में, बस यही आपको कर देना है। तो इसमें जो जो कॉमन है उसको बाहर ले लेते हैं, बाकी इस तरह से कर लेते हैं यहाँ पे। तो थीटा का यहाँ नब्बे है बाई तीन सौ साठ, पाई भी सब में के लिए कॉमन रहेगा, तो यहाँ पे बचेगा R square minus R square. तो देखिए ये कितने बार में चला जाएगा, पाई बाई फोर हो जाएगा। तो इसका पाई का वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर और यहाँ पे नीचे क्या हो जाएगा चार, और ये आर का स्क्वायर यानी दस का स्क्वायर सौ माइनस पाँच का स्क्वायर क्या हो जाएगा पच्चीस। तो अब इसको कट कर दीजिए। तो अगर आप इसको, चलिए इसको बाद में कट करेंगे, पहले इधर का देख लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा पचहत्तर, तो पचहत्तर हो गया। अब आपको इसको जैसे भी करना है कहीं या पॉइंट हटा देते हैं पहले, तो नीचे आ गया चार सौ और ये हो गया पचहत्तर, ठीक है। अब इसको कट कीजिए, पच्चीस तिहाई क्या होता है पचहत्तर, और पच्चीस से अभी सोलह बार में काटे थे, पच्चीस एक बार में, फिर पंद्रह बच जाएगा तो डेढ़ सौ, पच्चीस छक डेढ़ सौ, तीन सौ चौदह को तीन से गुना कीजिए तो तीन सौ इंटू तीन करेंगे तो कितना होगा नौ सौ चौदह तिहाई बयालीस, नौ सौ बयालीस, तो कितना हो जाएगा ये नौ सौ बयालीस बटा में सोलह। अब इसको दो से काट के देखिए, दो अट्ठे सोलह, दो चौका आठ, दो सत्ते चौदह, दो इकाई चार सौ इकहत्तर बाई आठ है ना, four seventy one upon eight. इसको आप भाग दे के देख लीजिए, डिवाइड कर लीजिए। चलिए मैं एक आपके लिए करके बता दे रहा हूँ।
ये तो सबको आता ही होगा। आठ बचे क्या होता है चालीस, सात बच गया, एक बच गया, आठ से छप्पन, आठ आठ चौंसठ, चौंसठ हो जाएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर। फिर यहाँ पे कैरी लीजिएगा तो कितना हो जाएगा इलेवन, इलेवन, इलेवन में से फोर घटे तो सात, फिर पॉइंट दीजिए जीरो हो गया, आठ सात छप्पन, अठी अठी चौंसठ, छः बच गया, फिर आठ सते कितना हो जाएगा छप्पन, चालीस, और फिर आठ पचे चालीस।